कोई कोई एक चीज में ना इनका फाइनांशियल पालिसी करेक्टर है क्यों माफी मांगे बाई किसानों से अगर आपका तीन तीन आट जो लाए क्यों विड्रा करें अगर आप सच्चे हो तो किसानों से माफी क्यों मांगना पड़ा और प्रदान मंत्री तो आदत है माफी मांगने का जब वो प्रदान मंत्री बनना चाह रहे थे लोगों ने पूचा उनको गोदरा कांड के बारे में अगर आप प्रदान मंत्री बनोगे तो देश में आईचे करोगे क्या तो उन्होंने मुसल्मानों से माफी मांगा हाँ बिल्कुल मुसल्मानों से माफी माँदेश के मुसल्मान बाइयों से माफी मांगता हूँ यह कभी डवरा नहीं जाएगा इसा नहीं होगा यह मेरा आश्वासन है यह मोदी जी ने कहा अब फिर किसानों से माफी मांग लिया अब लगता है देश के प्रदान मंत्री माफी के सवधागर है क्या समझना चाहिए यह तरीका है देश को चलाने का फिर अभी बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि बहुत काली चुना हुता हमने इसको बंद रखा है फिर से लाएंगे कहते जा रहे है कि यह तरीका है देश को चलाने का बिल्कुल नहीं इनको इनका राजनीती भी इतना गलत अंदाज में इतना ना समझी से करता है बिल्कुल बेकर बिल्कुल एकदम अरे बहुत आप अमेरिका गए परदान मंत्री जी हौडी मोडी अमेरिका चुनाओ से हिंदुस्तान को क्या लेना देना है भाई अमेरिका चुनाओ क्या हमधाबाद मुन्सपल कार्परेशन का इलक्षिन है क्या तमास आता है कोई भी समझदार परदान claro क्या किसी दूसके दूसरे देश के एलेक्शन में चुनाओ में पकाचार करते क्या यह विधेश नी ती है हमारा कितना बड़ा नुकसान होता है वो भी अमेरिका जैसे देश में जाके वहें जाके कहे दिया अब की बार टर्रंप की सरकार अब Przybarn Trump की सरकार it's a total strategic mistake of Mr. Narendra Modi and this BJP government it's a rubbish सुनिये आप लो वो क्या कह रहे थे अब की बार Trump सरकार in India have connected well with President Trump the words the words of candidate Trump akki bar Trump सरकार is it not a strategic mistake of a Prime Minister of a country अब क्या हुआ चुनाओ हो गया माँ सरकार पल्टी का गया अब गये मोदी साब अमेरिका में हाल में बेहाल बेहाल White House में कोई पूचने वाला नहीं Airport में कोई proper receiving नहीं क्या हुआ देश का इज़त ये तरीका है अमेरिका देश का चुनाओ क्या अहमदाबाद मुनिस्पल कार्पोरेशन का चुनाओ है क्यों जाना पड़ा प्रदान मंत्र को क्यों कहना पड़ा क्या मजबूरी थी ये है भाज़पा का नीती और इसके लिए हमको जएजएकार करना चाहिए ऐसे हजारों चीज़े हैं हजारों जो हम इस देश के सामने रखेंगे हजारों एक नहीं दो नहीं सबसे बड़ी बात बड़ी दुक्की बात बहुत दुक्की बात जिस प्रकार का लांग्वेज ये लोग इस्तेमाल करते किसी का कोई मान्यता नहीं इस देश में कितना गंदे गंदे बातें करते लोग जिसको चाहे जो चाहे कहे दो जो मन में आये कहे दो गालियां दे दो मैं कल कह रहा था आज भी कह रहा हूँ इस देश के युवा से खास तोर पर ये कल का इंडिया आपका इंडिया है मेरे युवा मित्रो मेरे भाईयो मेरे बुद्धी जीवियो देया करके सुँचिए क्या हो रहा है हमारे बंगलूर में हमारे करनाटक में नवजवान बच्चियों को नवजवान बच्चों को क्या सिखाय जा रहा है इतना बड़ा हेट्रेट ये कहां जाएगा हिंडुस्तान तिलंगाना साथ साल पहले जहां किसानों का आत्मा अच्च होता था माइग्रेशन होता था पीने को पानी नहीं मिलता था बिजली नहीं आती थी सिंचाई के लिए पानी नहीं थी बहुत बेहाल थी साथ साल के कड़ी मेहनत के बाद एक अच्चा संसकार पूर्वक गंगा जमना तहजीब को अमलावरी करने के बाद क्या देखने को मिल रहा है तिलंगाना में हमारा परक्यापता इंकम बढ़ गया हम धन्वान राज बन गए हमारे पास जीरो का नीचे है और इंप्लाइमेंट इंप्लाइमेंट अपास्मेंट इं मिल रहा है इंवेस्टमेंट्स आ रहे है इंडस्टी की बढ़ोत्री हो रही है आईटी की बढ़ोत्री हो रही है रियल इस्टेट बढ़ रही है मुखे मिल रहे हैं बच्चों को ये क्यों मिल रहे है हमारे मंत्री मंडल हमारे MLA, हमारे MP, हमारे आपसर, सोब मिलकर एक अच्छा खासा महोल यहां पर बनाए a proper echo has been built in the state of Telangana once this echo is ruined with a bloody unwanted religious silly fight if you lose the echo of Hyderabad if you are going to lose the echo of Telangana कोन आएगा यहां निवेश करने के लिए who will invest who will come, please think it is time for the youth to think इस देश के युगा का यह फर्ज है यह भविश्य आपका है देश आपका है हमारे आज आफगनिस्तान में जागे किसी को कहो इंडस्री लगाऊ कोई लगाएगा कोन जाएगा आफगनिस्तान उल्टा पाइसा देो तब ही नहीं जाएगा क्यों जहाँ शांती रहता है जहाँ अच्छा माहोल रहता है जहाँ एक दूसरे को प्यार करते है जहाँ प्यार मोहबत वाला वातावरन बना रहता है वहाँ जाता है आप हर जगा मज़ब के नाम धरम के नाम अंगार लगा दे रहे यह क्या तरीका है कोन नहीं मानता भई भगवान को इस देश में कितने लाकों मंदिर है गावें गावों में लाकों मंदिर है हमारे पास हर जिन मंदिर बनते रहता कोन पूजा नहीं करता भगवान का हर कोई करता लेकिन भगवान के नाम पे धरम के नाम पे यहींसा ये हेट्रेट क्या करना है आप इस देश को किदर ले जाना चाहरा है आकर ये प्रवृत्ती यहां तक जा रहा है कुले आम राज्य सबा में मैंने सुना माननी ये प्रदान मंत्र को कहते हुए कि पूरे कांगरेसिया अर्बन नक्सलेट बन गए बड़ा दुक्की बात है बड़ा चिंता की बात है हर पार्ट ये अगर नक्सलेट बन गए तो क्या बात है जिसको चाहिए आप स्वीपिंग रिमार्क करो चिंता का विशेज तो देश के लिए ये है कि बाजपा के नेताओं का दिमाग कराब हो गया ये चिंता इसका है हमें देश को चिंता करना चाहिए जितना जल्दी बगाओ बाजपा को तो उतना देश के लिए अच्छा है ये डिवाज़िव पाल्टिक स्केलने वाले देश को विभाजन करने वाले इनको जितना जल्दी स्विच आप करो तो उतना ही देश के लिए अच्छा है 100% कोन चाहता भई हर रोज गरबड हो, हर रोज फाइरिंग हो पोलिस करत्वी हो, लाटी चार्ज हो हम ये चाहते ये कोई नया उद्योगा है, नया इंडस्टिया है नये नवक्री मिले ये चाहते, क्या चाहते हैं किसान जादा हुगा है अच्छे फैसे कमाँ ये चाहते कि किसान अपना हुगा है अपने पईदाईवरी नहीं ला सके मार्केट में जो के कर्फु है, गरबड और अंदोलन है? क्या चाहेंगे हम लोग ये देश क्या चाह रहा है शांतीपुरु एक जीवन चाह रहा है कि धरम पे नाम पे धंगे चाह रहा है आकर यहां तक यहां तक यह बात मुझे दुख से कहना पड़ रहा है कल भी मैंने कहा है कोई जिम्मेदार बाजपा नेता का कोई जवाब ही नहीं राहूल गांदी जो एक MP है अकिल भारती है कांग्रेस पार्टी के अध्यक्स भी है उनका परिवार है अइतिहासिक परिवार है मेरा कोई रिष्टा नहीं है राहूल गांदी से उनका पार्टी से मेरा कोई तालुकात भी नहीं है मेरे अपना अलग पार्टी है लेकिन क्या कहते है एक मुक्य मंत्री इस देश के जिनके दाजा जेल में थे हिंदुस्तान के आज़ादी के लिए कहीं हो साल अपने खुशियों को अपने फैमिली को कुर्बान करके डिकेट्स टुकदर उनका नानी की मुरुच्च्च्च हो गई मरवगा गया उनको देश के लिए काम करते करते उनके पिता को भी मारा गया ऐसे परिवार को पकड़ के क्या कहता असाम के चीफ मिनिस्टर ने कोई तरीका है क्या उसको प्रदान मंत्री शेबाशी दे रहे बाज़पा के नेशनल प्रेज़िडेंट साब को मैं फिर एक बार अनुरोद कर रहा हूँ ये बाज़पा का गरिमा का सवाल है बाज़पा के लिए इज्जत का सवाल है मैं इस बात को छोड़ूँगा नहीं कुछ सिल्ली बातें बोलो जोकर बातें बोलो कांग्रेस TRS को टायप करना चाहिए हम कुछ है ये टायप हम सक्षम है अपने जगह दो दो चुनाओं हमने बगएर किसी अलेयन्स के लड़े हम अपने बल पर जीत के आए ये तरीका है बोलने का माफ ही मांगना चाहिए अगर शरम है तो इस अदमी ने कहा उनसे कहो के माफ ही मांगे या क्या समझेंगे BJP का क्या यही संसकार है ऐसे कहने वाले चीफ मिनिस्टर को आप माफ करेंगे इसका प्रोचाहन करेंगे आप